असलाम हुआ अलेकुम और रहमतुल्लाइ बरकातु दोस्तों कैसे आप सब मैं हूँ शबीना ठाकुर और आप देखरें कोकिंग विश शबीन अली तो आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार एक किलो मटन की दम बिर्यानी काफी स्पेशल है और सिक्रेट बिर्यानी मसालों का शांदा सा टेस्ट और जलते हुए कोईले का स्मोकी फ्लेवर तो बहुत ही जबदसी ये रेसिपी बनती है तो आप भी इसे ट्राइ करें और हा जो कि हर घर में मौझूद होता है तो यहां पर हमने दो बड़ी इलाइची दो बदियन का फूल तीन से चार दालचिनी के तुकड़े साथ से आठ लॉंग वन टी स्पून साबित काले मेर पांस से छे हरी इलाइची और इन तमाम चीज़ों को हम हमाम दस्ते में इन देखे इस तरह से इसका इसे कूट कर हमने यहां पर बना कर रख दिये हैं और आप चलिए यहां पर हम कुछ इंग्रीडियन्स देख लेते हैं जो कि बिर्यानी में जाने वाले हैं तो देखें यहां पर टू टेबल स्पून अधर कलसन का पेस्ट लिए वन टी स्पून शाही जीर और यह त्री टेबल स्पून हमने लाल मिर्च लिये हैं लाल मिर्च का पौडर और यह गरम मसाला जो हमने दरबरा पिसे हैं वो लेंगे एक निम्भू का रस दो 200 ग्राम के करीब हमने धही लिये हैं मुट्टी बर पुदीना के पत्ते जाइके के मुताबिक नमक चार अलू के 4 पीस बनाए है और यहां पर यह हमारा होम मेड बिरिस्ता है हमने यह घर में बनाए मेरे चैनल पे अपलोड आप जा कर देख सकते हैं और यह हमने करीब 5-6 प्यास का बिरिस्ता बनाए है और यहां पर 10-12 काजू 10-12 बदाम लिये हैं और यहां पर हमने 4-5 अलु पानी उबलता है हम गोश को मैरिनेट कर लेते हैं तो यहाँ पर एक किलो के करीब गोश लिए है और इसे अच्छे से धो कर इसके मीडियम साइज के पीज बनाएं है तो सबसे पहले हम इसमें सारी इंग्रेइन्स जो हमने पहले आपको बताए थे इसे डाल देगे तो सबसे पहले हम यहाँ पर हल्दी पौडर डालेगे और देखी हमने गोश के इस तरह से बड़े बड़े पीज बनाए हैं तो इसमें यह लाल मिर्च पौडर डालेगे और मिर्च आप अपने जाइके के मताबिक डाले क्योंकि हम इसमें हरी मिर्च भी डाल रहे है अधर क्लेसन का पेज डालेगे कुटा हुआ हरी मिर्च डालेगे और यहाँ पर जो हमने बिर्यानी का सिक्रेट मसाला बनाए थे इसे भी डाल देगे और यहाँ पर यह हरी इलाइची पाउडर, निम्भू का रस, जाइफल, जावित्री का जो हमने पाउडर बनाए है इसे डाल देगे आलू बुखाला डालेगे और यहाँ पर आलू भी शामिल कर लेगे आलू बिरियानी में बहुत मज़े का लगता है इसलिए जरूर इसे शामिल करे और तो यहाँ पर देखे हैं हमने यह जो बिरिस्ता बनाए है इसे डाल देगे और थोड़ा सा भी रिस्ता हमने बचा के रखे है, बाकी सारा हमने डाल दिये है, दही को डालेगे, और इसमें जाइके के मताबिक नमक शामिल करेगे, और यहां पर यह वान टी स्पून हम भर कर शाही जीरा शामिल करेगे, तो अब इसे इन तमाम चीजों को हम अच्छी तर काजू डालेगे, बादाम डालेगे, और चुटकी भर शाही जीरा भी शामिल कर लेगे, और यहां पर यह एक कप भर कर हमने तेल लिए है, इसे डालेगे, यह वही तेल है, जिसमें हमने प्यास का बिरिस्ता बनाए थे, और इसे डाल देगे, अब इसमें यह हम मुठी भर कर बिरिस्ता डालेगे इससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और इसे कुछ अच्छा बहुत ही अच्छा स्मोकी सा फ्लेवर देनी के लिए हमने ये जलता हुआ कोईला डाल दिया और इसे 10 मिनिट तक धक कर रख देगे तो चले यहाँ पर यह जब तक हम इसे मैरिने होने देते 10 मिनिट तक आप चाहे तो इसे एक घंटा दो घंटा भी रख सकते हैं तो यहाँ पर चावल को देख लेते तो चावल देखे हमने एक किलो के करीब लिए बास्मती चावल है और इसे अच्छी तरह से धोकर दो घंटे के लिए भीगो कर रखे दे तो चले कि 40 परसंट जब हमारे चावल पक जाएगा तब हम चावलों की तय लगा देगे तो इसे हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं एक बार तो दस मिनिट हो गए है चले यहाँ पर हम धकन को हटा लेते हैं और यहाँ पर यह कोईले को निकाल लेते हैं बहुत ही स्मोकी सी फ्लेव माशाला बहुत जबरदस तो यहाँ पर दीखे 40% हमारा चावल पक गया है तो इसकी एक तय लगाएगे और अच्छी तरह से फैला देगे चावलों को तो यह दूसरी तय हमने 70% हमारा जो चावले वो कूक हो गया था तो इसकी भी हम यह दूसरी तय लगाएगे और यह ति इसे डाल देगे यहाँ पर देखे चुटकी भर हमने केसरी फूट कलर 2-3 ड्रॉप केवडा एसेंस और 2 टेबल स्पूर्म पानी डाल कर इसका एक मिक्सचर तयार कर लिए है और इसे डाल देगे इसे डाल कर अब इसे दम देने के लिए हमने यहाँ पर यह यह फॉइल पे पेपर या बटर पेपर या कोई साधा पेपर भी डख सकते हैं दम देने के लिए तो बहुत ही अच्छा दम होगा क्योंकि गोश्ट तो हमने यहाँ पर यह फॉयल पेपर का इस्तिमाल किये हैं क्योंकि गोश्ट हमारा अभी कच्छा है तो इसलिए फॉयल पेपर से ढखकर के उपर हम ढकन लगा देगे और इसे दम देने के लिए हमने यहापर तवार रखे हैं तबे के उपर दम दे गे तो flame को बिल्कुल medium to low रखेगे medium to low flame पर इसे करीब देड़ घंटे के लिए दम होने देने के लिए छोड़ देते हैं देखें यहाँ पर देड़ घंटा हो गया है तो चले इसे चेक कर लेते तो देखें यहाँ पर धक्कन हटा देते हैं और यहाँ पर आपको एक tips बता देती हूँ कि जब भी हमारा बिर्यानी पकता है तो यह foil paper इस तरह से उपर आ जाता है यानि फूल गया है तो समझ जाएगा कि हमारी बिर्यानी बिल्कुल तयार है तो इसे अब हम foil paper को हटा देगे और यहाँ पर बिल्कुल बिर्यानी तयार है तो इसके उपर यह हम 3 टेबल स्पून भर कर देशीगी डालेगे पांच मिनिट तक इसे ढख देगे और पांच मिनिट बाद आपको बताते तो देखें पांच मिनिटों गए ढखकन अटा दिये हमने और खुश्बू तो किया ही कहने माशाला पुरा घर में फैल गया खुश्बू बारक अलाफे बहुत ही जबरदस तो फाइल पेपर को भी हमने हटा दिये और बहुत ही जबरदस ला जवाब बिर्यानी बनकर हमारी बिल्कुल तयारे चावल तो देखे माशाला बहुत जबरदस खिले खिले बने है और आलू के तो बहुत ही मज़े हो गए है इस बिर्यानी में क्योंकि बिर्यानी में आलू बहुत ही मज़े का लगता है तो आप भी इसे जरूर शामिल करें तो यहाँ पर देखें चावल देखें माशाला बहुत जबरदस तो चलिए इसे अब हम सर्फ कर लेते तो देखें यहाँ पर एक प्लेट लिए है और इसमें यह गरम गरम हमारी जो बिर्यानी तयारे खुश्बुदार मजेदार इसे सर्फ कर लेते हैं तो बहुती आसान है यह बिर्यानी बनाना और गोश भी हमारा बहुती अच्छे से गल गया है और यहाँ पर यह आलू भी अच्छे से गल गये है तो बहुती जबरदस यह देखें चावल देखें माशाला बहुत ही जबदस पके है खिले-खिले से तो अब भी इसे इस तरह से जरू से जरू ट्राइ करें और यहाँ पर देखे हमने यह पुदीना और थोड़ा सा हमने हरा धनिया और हरी मिर्च थोड़ा सा नमक डाल कर इसका एक हरा मसाला बनाए थे और इसे धही में डाल कर थोड़ा सा प्यास डाल कर इसका राइता तयार किये हैं और आलू को तो देखे कितना मुलायम हुआ है और सारे मसालों में अलू डूबा हुआ है बहुत ही मज़ेदार और मटन देखे बिलकुल रूई की तरह बिलकुल सॉप्ट और इसमें जो आलू है और जो आलू और गोस्ट में मसाले लगे हुए है मज़ेदार फ्लेवर फुल बाइट है रेक बाइट आपको इसमें काजु बदाम है और जो आलू उखारा सिक्रेट बीड्यानी मसाला और कहीं पर काजू मुँआ आ रहा है कहीं Pयास तो यही खासियत होती है बिर्यानी की बहुत ही मज़ेदार बहुत ही शानदार इतनी तारीफ सुनने के बाद अब तक रुके हुए तो जाएए जल्दी से इसे ट्राइ कीजे और मुझे कमेंट करके बताए कि आपको ये बिर्यानी माशाला से बहुत कैसी अगर अच्छी लगी है तो प्लीसी से लाइक शेर और सब्सक्राइब करना भूलेगा मत तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ तब तक के लिए दूआ में याद रखे टेक केर अलाहाफेज